Doctor Sachin Goswami and I welcome you on our YouTube classes Goswami classes. दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि हमारी एक सीरीज़ चल रही है MISSION UPTGT.PGTENGLISH2022, और इस सीरीज़ में सबसे पहले मैं आपको LITERARY TERMS करा रहा हूँ। और वो जो मैंने आपको LITERARY TERMS कराए हैं दोस्तों, 32 डेज़ कंप्लीट हुए हैं LITERARY TERMS के। आप जानते हैं कि आपको कितने सारे LITERARY TERMS कराए जा चुके हैं और वो LITERARY TERMS मैंने आपको कराए हैं जो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो उससे बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, तो वो आपको तैयार करने हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, मैं LITERARY TERMS की एक मैराथन क्लास आपको ऑलरेडी दे चुका हूँ, उसको भी ज़रूर देखिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, उस क्लास को मिस मत कीजिएगा। और जैसा कि हमारा मोटो है कि कंप्लीट कोर्स तैयार कराना है और अच्छी तरह से तैयारी करानी है, और इतना ही नहीं रिवीजन भी कराना है, तो ताकि आपका अच्छा खासा रिवीजन भी हो जाए। तो दोस्तों, मुझे उसी तरह से आपको लेकर चलना है। तो LITERARY TERMS जो मैंने आपको कराए हैं उनको आप अच्छी तरह से तैयार कीजिए ताकि आपका एक रिवीजन टेस्ट लिया जा सके। मैं पहले आपका रिवीजन टेस्ट अभी तक नहीं ले पाया हूं, लेकिन जल्द ही आपका इस वीक में एक लाइव रिवीजन टेस्ट होगा, तो आप जितने भी LITERARY TERMS अभी तक कराए गए हैं उनको तैयार कीजिएगा। दोस्तों, आपकी जो मेहनत है वो मुझे दिख रही है, आप किस तरह से मेहनत कर रहे हैं और आप अपनी जो एक हिम्मत दिखा रहे हैं वो आपको बनाए रखनी है, क्योंकि नकारात्मकता माइंड में घुसने नहीं देनी है। जो हमारे इधर-उधर जो कुछ लोग होते हैं ना, वो क्या करते हैं, नेगेटिव वाइब्रेंट छोड़ते हैं, वो नेगेटिव वाइब्रेट करते हैं, और वो जो नेगेटिव वाइब्रेशन है वो इतना असर कर जाती है कि आप कल तो सोच रहे थे कि मुझे कुछ करना है, मुझे इस बार एग्ज़ाम को क्रैक करना है, लेकिन फिर आप निराशा के समुद्र में बह जाते हैं और कहते हैं कि मैं नहीं कर सकता या मैं नहीं कर सकती। तो ऐसे विचारों से और ऐसे लोगों से जो कि नकारात्मकता परोसते हैं, उनसे आपको निकल कर आना होगा। और कुछ लोग तो यहाँ तक कि आपको भी, मुझे भी इस चीज़ के लिए क्रिटिसाइज़ कर देंगे कि आप मेरे से जुड़े हुए हैं। पता है क्या होता है कि कुछ लोग अलग-अलग तरह के एग्जाम्पल्स देते हैं। आपने कौन सी क्लास ज्वाइन की हुई है, अच्छा आपने उन सर की क्लास ज्वाइन की है, नहीं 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 ये अच्छा इंस्टीट्यूट नहीं है, आप दूसरे को ज्वाइन कीजिए। और दूसरे को ज्वाइन कर लेंगे तो फिर बोलेंगे नहीं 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 ये अच्छा नहीं है, इससे बेटर है कि आप उसे ज्वाइन कीजिए। आप उससे कहीं और चले जाएंगे, फिर आपको वो क्या कहेंगे, आपको बहकाते रहेंगे। और इस तरह से जब वो आपको बहकाएंगे, आप बहक जाएंगे अगर, तो मैं कहता हूं कि आप बिल्कुल भी सक्सेस नहीं हो पाएंगे। तो अगर आपने अपना गुरु किसी को मान लिया है और आप चाहते हैं कि आपका उद्धार हो जाए, तो दोस्तों सबसे बड़ी चीज़ है कि स्टेबिलिटी।
आपको उस टीचर पर बिलीव भी करना होगा, उस टीचर पर एक ट्रस्ट भी करना होगा कि ये हमारे वर्दी है, और वो आप समझ सकते हैं उसकी एजुकेशन स्किल्स को देखकर, उसकी टीचिंग स्किल्स को देखकर। मैं अपनी बात नहीं कर रहा, मैं किसी की भी बात कर रहा हूँ कि अगर आप किसी को अपना गुरु मानते हैं और उससे पढ़ रहे हैं तो केवल वहीं आप अपनी शिक्षा को ज़्यादा एक आधार दे पाएंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। क्यों? क्योंकि अलग-अलग टीचर्स अपने अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू रखेंगे और अलग-अलग तरह से वो उसी चीज़ को समझाएंगे, तो वहाँ पर क्या होगा, एक कन्फ्यूज़न क्रिएट होगा और आप कहीं भी कुछ नहीं कर पाएंगे। तो मेरा मानना है कि आप जहाँ भी पढ़ें, किसी एक जगह से, एक टीचर से पढ़ें, चाहे बुक्स में सोर्सेज आप बदल सकते हैं, बुक्स आप मल्टी सोर्सेज बुक्स आप पढ़िए, बुक्स के लिए मैं मना नहीं करता, लेकिन टीचर के लिए अगर आप मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि पूरी तैयारी मैं करा रहा हूँ और रिकॉर्डेड सेशन भी मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो आप उससे तैयारी कीजिए, इसके अलावा इधर-उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। और मुझे दोस्तों इस समय रविंद्र कुमार दास हैं और एक बहुत फेमस कवि हुए हैं, उनकी कुछ पंक्तियां याद आती हैं और ये उन लोगों को लेकर ही हैं जो आपको भड़काने का काम करते हैं। क्या पंक्तियां हैं दोस्तों, मैं आपके सामने रखता हूं। जहां तुम खड़े हो जहां मैं खड़ा हूं, जहां तुम खड़े हो जहां मैं खड़ा हूं, नीचे एक जमीन है तुम्हारी भी और मेरी भी, नीचे एक जमीन है तुम्हारी भी और मेरी भी, जो तुम कह रहे हो जो मैं कह रहा हूं, जो तुम कह रहे हो जो मैं कह रहा हूं, पीछे अर्थ परंपरा है तुम्हारी भी और मेरी भी, पीछे अर्थ परंपरा है तुम्हारी भी और मेरी भी, लेकिन जब तुम मेरी ओर देखते हो, लेकिन जब तुम मेरी ओर देखते हो और जब मैं तुम्हारी ओर देखता हूं, जब तुम मेरी ओर देखते हो और मैं तुम्हारी ओर देखता हूं, न तुम खुद को देखते हो और न मैं देखता हूं, न तुम खुद को देखते हो और न मैं देखता हूं। और इस तरह हम दो दुनिया के हो जाते हैं, और इस तरह हम दो दुनिया के हो जाते हैं, तभी वह तीसरा बरगलाता है हमें, तभी वह तीसरा बरगलाता है हमें, तभी वह तीसरा बरगलाता है हमें। तो दोस्तों ये जो तीसरा होता है ना, ये बरगलाने का काम ही करता है। वो जो तीसरा है वो जो हमारे और तुम्हारे बीच में आ जाएगा, हम गुरु और शिष्य के बीच में अगर जो कोई तीसरा है और वो आपको भड़का रहा है, आपको बहका रहा है कि ये नहीं ये बेटर है, वो नहीं वो बेटर है, तो आप उस तीसरे को इग्नोर कीजिए और उसको इग्नोर करके आप अपना जो ध्यान है वो अपने लक्ष्य की तरफ लगाएंगे तो सफलता मिलेगी, वरना भटकते रह जाएंगे और वो जो व्यक्ति है, वो जो तीसरा है, वो अपने बरगलाने में कामयाब हो जाएगा। तो दोस्तों मेरे कहने का मतलब यही था कि जो टाइम है ये बहुत प्रीशियस है, इस टाइम को बर्बाद नहीं होने देना है। इसको आपको जो है एक तरह से जो अंधेरा है ना उसमें नहीं मिलने देना है। तो दोस्तों आपको उजाला लाना है, और उजाला कैसा? अपने ज्ञान का उजाला, और उस ज्ञान के उजाले से आपको सफलता प्राप्त करनी है। अब हम बात करते हैं हमारे आज के टॉपिक FIGURE OF SPEECH की। तो दोस्तों ये जो FIGURE OF SPEECH का टॉपिक है, आप जानते हैं कि कितने सारे फिगर्स ऑफ स्पीच हैं। अगर जो हम इनको कंटिन्यूसली करते हैं तो एटलीस्ट 4 टू 5 डेज इसमें लग जाएंगे। लेकिन आपके लिए ये अच्छी बात है और मेरे लिए भी अच्छी बात है कि कोर्स आगे बढ़ेगा। तो इसके लिए FIGURE OF SPEECH का जो टॉपिक है दोस्तों, मैं इसको फिलहाल स्किप कर रहा हूं। और स्किप का मतलब ये नहीं कि मैं पूरी तरह से इसको स्किप कर रहा हूं, ये मेरा कहने का मतलब है कि FIGURE OF SPEECH की एक very very special class already मैं आपके लिए बना चुका हूं। बहुत स्पेशल है, उससे स्पेशल कुछ हो भी नहीं सकता FIGURE OF SPEECH के बारे में। तो दोस्तों FIGURE OF SPEECH की बहुत स्पेशल क्लास है, बहुत अच्छी तरह से FIGURE OF SPEECH को समझाया गया है और उसमें सारे पॉइंट्स FIGURE OF SPEECH के क्लियर किए गए हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उस क्लास को जरूर देखें। टेलीग्राम चैनल पर भी मैं उस क्लास को ड्रॉप करने वाला हूं, उसे पोस्ट कर दूंगा वहां पर भी, तो वहां पर आप उस चैनल, उस क्लास को जरूर देखें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में FIGURE OF SPEECH की क्लास को जरूर देखें। इससे क्या होगा, टाइम सेव होगा, हमारा दोनों का टाइम सेव होगा और हम कोर्स को आगे बढ़ा पाएंगे। तो आज का जो हमारा मेन टॉपिक है दोस्तों वो है एंग्लो सैक्सन पीरियड, यानी कि old English literature, history of English literature की शुरुआत आज होने वाली है, जो कि नेक्स्ट वीडियो में मैं प्रेजेंट करने वाला हूं। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर। और ये जो FIGURE OF SPEECH का जो टॉपिक है, ये जो वीडियो मैंने आज बनाई है, इसी इंफॉर्मेशन को देने के लिए बनाई कि आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके FIGURE OF SPEECH का लिंक दिया हुआ है, उस वीडियो को मिस ना करें, बहुत इंपॉर्टेंट है। टेलीग्राम चैनल को भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके जरूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि वहां पर यह चीज मिल जाएगी। और ये जो टाइम है, जैसे कि मैं आपसे कहता आया हूं, बहुत प्रीशियस है, आप इसको मत टालिए। वो कहते हैं ना, काल करे सो आज कर, वही सिचुएशन है दोस्तों। उस पर मैंने भी कुछ पंक्तियां लिखी हैं। कुछ वक्त यूं ही गुजर गया, कुछ वक्त यूं ही गुजर गया, कुछ वक्त यूं ही गुजर जाएगा, कुछ वक्त यूं ही गुजर गया, कुछ वक्त यूं ही गुजर जाएगा। अगर आज ना संभला तो जिस वक्त को तू धकेल रहा था कातिब की तरह, अगर आज ना संभला तो जिस वक्त को तू धकेल रहा था कातिब की तरह, उस वक्त की तरह कल तू भी यूं ही गुजर जाएगा, कल तू भी यूं ही गुजर जाएगा। अगर आज भी कातिब किस्मत कस्द करने की, अगर आज भी कातिब किस्मत कस्द करने की हिम्मत नहीं की तूने, तो देख कर तेरी बुज़दिली को आने वाला वक्त भी ठहाके लगाएगा, आने वाला वक्त भी ठहाके लगाएगा। कुछ वक्त यूं ही गुजर गया, कुछ वक्त यूं ही गुजर जाएगा। तो दोस्तों इस वक्त को गुजरने नहीं देना है और ना ही दूसरों को ठहाके लगाने का मौका देना है।
आपको इस वक्त को बदलना है, आपको किस्मत को बदलना है, और किस्मत हमारे हाथ में होती है। ये कहते हैं कि रेखा है, मेरी रेखा ऐसी है कि मैं तरक्की को नहीं पा सकता है, नहीं पा सकती। कुछ नहीं होता, रेखाएं अपने आप बनाई जाती हैं, अपनी तकदीर अपने आप बनाई जाती है। दोस्तों, कोई नहीं होता, कोई पंडित नहीं होता, कोई वो नहीं होता कि जो आपकी लकीरें जो हैं उनके लिए कहे कि आपकी लकीरों में ऐसा लिखा हुआ। अरे आप तो अपने भाग्य के स्वयं निर्माता हैं, आपको अपने भाग्य को खुद बनाना होगा। अपनी लकीरों को जो आपसे ये कहते हैं कि आपकी लकीरों में ताकत नहीं है, आपके हाथ में सरकारी नौकरी का योग नहीं है, उनको जाकर अपनी लकीरों को दिखाना होगा। उनको जाके दिखाना कि ये मेरी वही लकीरें हैं और आज मैं नौकरी प्राप्त कर चुका हूं या कर चुकी हूं। तो दोस्तों, वही करना है आपको। आपको अपनी इन लकीरों को बदलना है, आपने अपने भाग्य को बदलना है। और भाग्य कब बदलता है? भाग्य बदलता है हमारे कर्म से। किससे बदलता है? हमारे कर्म से बदलता है। अगर जो हम कर्म ही नहीं करेंगे तो भाग्य क्या आपको कुछ दे देगा? कुछ नहीं देगा भाग्य वो आपको। तो आपको भाग्य को बदलने के लिए अपने कर्म को बदलना होगा। और कर्म कैसे करने होंगे? कर्म आप जानते ही हैं कि आपको सफलता प्राप्त करनी है तो इस समय आपको शिक्षा के क्षेत्र में जो आपका टॉपिक है उसको आपको अच्छी तरह से तैयार करना है, दिन रात एक कर देनी है, मेहनत करना है और पूरी तरह से लग जाना है। और जो लोग आपको नेगेटिव वाइब्रेट करते हैं उनसे दूर रहना है, नकारात्मकता को भगाना है और सकारात्मक ऊर्जा को अपने अंदर लेकर आना है। और फिर देखना कोई भी ऐसी नकारात्मक ताकत आपके इर्द गिर्द नहीं रहेगी तो सफलता आपको मिलेगी, क्योंकि सकारात्मक ऊर्जा आपको आगे की तरफ लेकर जा रही होगी। तो इन नकारात्मक प्राणियों से, नकारात्मक ऊर्जा से बचे, सकारात्मकता की तरह बढ़े, तरफ बढ़े और अपनी लकीरों को खुद बदलें। जो ये कह रहे हैं आपसे कि आपके भाग्य में नौकरी नहीं है, उनको खुद दिखाइए, उनको खुद दिखाइए कि मेरे भाग्य में नौकरी है। चाहे वो कोई भी ज्ञानी पुरुष, कोई भी पंडित या फिर कोई भी ऊंचे दर्जे का कोई व्यक्ति क्यों ना हो, उसको आप दिखाइए कि मैं अपनी तकदीर बदल सकता हूं या बदल सकती हूं। क्योंकि ये जो ग्रह होते हैं ना, ये हमारे कर्म पर टिके हुए होते हैं। अगर जो हमारे कर्म अच्छे होंगे तो ये ग्रह भी बदलेंगे, ये लकीरें भी बदलेंगी। तो दोस्तों, मुझे इतना ही कहना था। तो आप अपनी तैयारी अच्छी तरह से कीजिए। FIGURE OF SPEECH का टॉपिक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, मैराथन क्लास है, बहुत स्पेशल क्लास है, उसको जरूर देखें, मिस ना करें। और इसके साथ साथ आज मैं आपको एंग्लो सैक्सोन पीरियड पढ़ाने वाला हूं, यानी कि हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश LITERATURE की स्टार्टिंग हो चुकी है। तो आज जो नेक्स्ट क्लास होगी वो होगी हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश LITERATURE को लेकर। उम्मीद है कि आपको मेरी ये सीरीज अच्छी लग रही होगी, आपको चीजें समझ में आ रही होंगी। अगर सीरीज अच्छी लग रही हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। दोस्तों, इसके साथ साथ अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। Thank you very much. Yours doctor Sachin Goswami.